Hello friends, welcome to your channel TeachMeofficial. So friends, chapter number third, pair of linear equation in two variables. Chapter की एक्सरसाइज पर जाने से पहले हम इसका कुछ Introduction जान लेते हैं। लीनियर इक्वेशन जो कि पेयर्स में दी गई होगी, यानी आपके पास टू लीनियर इक्वेशन होगी और उसमें आपको दिए होंगे टू वेरिएबल। सबसे पहले थोड़ा सा मैं आपको रिवीजन करा देती हूँ लीनियर इक्वेशन क्या होती है। ऐसी इक्वेशन जिसमें वेरिएबल की जो पॉलिनोमियल डिग्री है वो वन होती है, उसे हम कहते हैं लीनियर इक्वेशन। इस चैप्टर में आपको जो लीनियर इक्वेशन है वो पेयर्स में दी होगी, यानी आपके पास लीनियर इक्वेशन होगी वो पेयर्स में होगी, दो आपके पास लीनियर इक्वेशन होगी और उन इक्वेशन में आपके पास टू ही वेरिएबल्स होंगे, जैसे एक वेरिएबल एक्स और दूसरा है वाई। सो टर्म कुछ इस तरीके से होगी, a one x plus b one y plus c one equal zero, और जो दूसरी इक्वेशन होगी a two x plus b two y plus c two equal zero. So in equation को सॉल्व करने के हमारे पास तीन मेथड दिए गए हैं, ग्राफिकल मेथड, सब्सटीट्यूशन मेथड और एक होता है एलिमिनेशन मेथड। सबसे पहले हम जानते हैं ग्राफिकल मेथड के बारे में। फ्रेंड्स, आपको टू इक्वेशन दी गई होगी और उन इक्वेशन की हेल्प से आपको एक ग्राफ बनाना है और ग्राफ की हेल्प से ही आप बनाएंगे सॉल्यूशन। फ्रेंड्स, आप विदाउट ग्राफ के भी सॉल्यूशन को निकाल सकते हैं। जैसे आपके पास होगी टू इक्वेशन जिसमें आप जानते हैं कि x का जो मल्टीपल है वो कहलाया जाता है a one और y का मल्टीपल बी वन और एक होता है कोफिशिएंट सी वन। ऐसे ही जो आपके पास दूसरी इक्वेशन होगी उसमें x का मल्टीपल ए टू, y का मल्टीपल बी टू और कोफिशिएंट सी टू। तो फ्रेंड्स, अगर आप a one upon a two करते हैं और वो इक्वल नहीं आता b one upon b two के, मतलब a one upon a two not equal हो जाए b one upon b two के, तब आप कहेंगे कि वहां पर होती इंटरसेक्टिंग लाइन, यानी जो भी इक्वेशन होती है अगर हम ग्राफ की हेल्प से करें तो वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी, कट करेगी, जिसकी वजह से हमें वन सॉल्यूशन मिलेगा। बट अगर a one upon a two equal हो जाए b one upon b two और इक्वल हो c one upon c two के, तब हमें जो कंडीशन मिलती है वो होती है कोइंसिडेंट लाइन। कोइंसिडेंट लाइन में क्या हो जाता है, किसी सेम पॉइंट पर दोनों की दोनों लाइन एक साथ मिलती है, जिसकी वजह से हमें मैनी सॉल्यूशन मिल सकते हैं। थर्ड कंडीशन होती है a one upon a two equal b one upon b two but not equal c c one upon c two. A one upon a two equal तो हो जाए b one upon b two के, बट वो नॉट इक्वल हो c one upon c two के, तो उस कंडीशन में बनती है पैरेलल लाइन, और जब पैरेलल लाइन बनेगी तब हमें कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलता। अब चलिए फ्रेंड्स, इसे हम ग्राफ की हेल्प से समझते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमारे पास अगर टू इक्वेशन है x plus three y equal six और जो दूसरी इक्वेशन है वो है two x minus three y equal twelve. तो अब हम इन इक्वेशन की हेल्प से x और y की वैल्यू को फाइंड करेंगे, उसके बाद एक ग्राफिक्स हेल्प से हम सॉल्यूशन को फाइंड करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप एक काम कीजिएगा, एक कॉलम बना लें हमारे पास इक्वेशन है x plus three y equal six. जो हमारे पास पहली इक्वेशन है वो है x plus three y equal six. तो फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर y की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं, y की वैल्यू अगर हम यहाँ पर ज़ीरो रखेंगे तो हमारे पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी? जैसे हमने यहाँ पर ज़ीरो रखा तो ये हो जाएगा ज़ीरो और x की वैल्यू हमारे पास रह जाएगी सिक्स। यानी जब आप y की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तब हमारे पास x की वैल्यू आ जाती है सिक्स। दूसरा, अगर हम यहाँ पर x की वैल्यू को ज़ीरो रखेंगे तब हमारे पास y की वैल्यू क्या रहेगी? अगर आप x की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तो y की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी, यहाँ से होता है थ्री वाई इक्वल सिक्स और y की वैल्यू हो जाएगी, इसके अपॉन में चला जाएगा तो जब ये अपॉन में जाएगा तो हमारे पास बचता है टू। यानी आप अगर x की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो y की वैल्यू हमारे पास बचती है टू। इसी तरह फ्रेंड्स दूसरी इक्वेशन की हेल्प से हम x और y की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप इस इक्वेशन में y की वैल्यू ज़ीरो पुट करते हैं, y की वैल्यू यहाँ ज़ीरो पुट करते हैं तो हमारे पास जो x की वैल्यू वो क्या आ जाएगी, ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा तो यहाँ पर बचा है ट्वेल्व और x की वैल्यू हो जाएगी सिक्स। तो इसका मतलब आप y की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिक्स। लेकिन अगर इसी इक्वेशन में आप x की वैल्यू को ज़ीरो रखेंगे, यहाँ पर x की वैल्यू ज़ीरो रखी तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, ये पूरा हो गया ज़ीरो तो minus three y equal twelve और y equal हो जाएगा ये इसके डिवाइड में माइनस के फोर, यानी y की वैल्यू आपकी माइनस फोर हो जाएगी अगर आप रखते हैं x की वैल्यू ज़ीरो। तो चलिए फ्रेंड्स इक्वेशन के ज़रिए जो हमारे पॉइंट निकल कर आए उनकी हेल्प से अब हम बनाएंगे एक ग्राफ। सपोज that ये एक ग्राफ है जिसमें हमने ये ले ली एक्स एक्सिस और ये है वाई एक्सिस, यहाँ पर ये रख दिए पॉइंट। अब जो पहली इक्वेशन की हेल्प से हमारे पॉइंट निकल कर आए थे वो थे जब y की वैल्यू आपने ज़ीरो रखी थी तब x की वैल्यू आई थी सिक्स, यानी आपको पॉइंट लेने हैं ज़ीरो और सिक्स। तो y की वैल्यू ज़ीरो और x six यहाँ पर बनेगा। और दूसरा पॉइंट है जब x की वैल्यू ज़ीरो हो तो y की वैल्यू टू यहाँ पर। इसका मतलब हमारे पास जो भी पॉइंट आए हम इनको मिला देंगे। आप यहाँ पर लिख भी सकते हैं सिक्स ज़ीरो और ये पॉइंट है ज़ीरो कोमा टू। पहली इक्वेशन की हेल्प से जो, जो हमारे पॉइंट आए उसकी हेल्प से हमने ग्राफ में एक लाइन को ड्रॉ कर लिया है। अब हम दूसरी इक्वेशन की हेल्प से जो हमारे पॉइंट आए थे उसकी, उसके हेल्प से मिले जो भी पॉइंट है उनसे हम दूसरी लाइन को ड्रॉ करेंगे। तो पहले पॉइंट होंगे सिक्स और ज़ीरो, अगर वैल्यू है सिक्स एक्स की और वाई की है ज़ीरो, और जो सेकंड पॉइंट है एक्स की वैल्यू ज़ीरो और वाई की value minus four. Friends x axis के जो पॉजिटिव पॉइंट है वो राइट हैंड पर होंगे और नेगेटिव लेफ्ट पर, और वाई एक्सिस के पॉजिटिव पॉइंट अपर साइड में होंगे और नेगेटिव पॉइंट बिलो साइड में।
अब फ्रेंड्स सेकंड इक्वेशन की हेल्प से जो हमारे पॉइंट आए वो है सिक्स ज़ीरो और दूसरे पॉइंट है ज़ीरो माइनस फोर, मतलब x की वैल्यू सिक्स और y की वैल्यू ज़ीरो। पहला पॉइंट आपका यहीं पर आता है और दूसरा point zero minus four, zero minus four यहाँ पर। तो हम इन पॉइंट की हेल्प से जब इस लाइन को ड्रॉ करेंगे तो ये किस पॉइंट पर मीट हुई, जहाँ पर भी ये मीट हो गई, यानी हमारी जो पहली लाइन थी और दूसरी लाइन ये दोनों इंटरसेक्ट हो रही है एक पॉइंट पर, और जहाँ पर भी ये इंटरसेक्ट हो रही है वही हमारा सॉल्यूशन पॉइंट है सिक्स कोमा ज़ीरो। अब चाहे तो फ्रेंड्स आप विदाउट ग्राफ के भी आप ये पता लगा सकते हैं कि इसका सॉल्यूशन एक ही आना था, क्योंकि हमें हमें क्या मालूम है A one upon A two not equal B one upon B two के हो तो वहाँ पर इंटरसेक्टिंग लाइन होती है और वन सॉल्यूशन होता है। तो आप यहाँ पर चेक भी कर सकते हैं, ए वन का मतलब यहाँ पर वन है और ए टू का मतलब है टू, यानी वन बाई टू क्या इक्वल है B one upon B two के, थ्री अपॉन माइनस थ्री के। ये इक्वल नहीं है, ये नॉट इक्वल है, और जब नॉट इक्वल है तो उस कंडीशन में इंटरसेक्टिंग लाइन होती है, और जब इंटरसेक्टिंग लाइन होती है तो वहाँ पर हमें कितने सॉल्यूशन मिलते हैं, ओनली वन सॉल्यूशन मिलता है। अब हम जानेंगे सब्सटीट्यूशन मेथड के बारे में। सब्सटीट्यूशन मेथड में क्या होता है, जैसे इसमें टू इक्वेशन है, आप एक इक्वेशन की हेल्प से x या y किसी भी एक वेरिएबल की वैल्यू को फाइंड करेंगे और फिर उसको आप पुट कर देंगे सेकंड वैल्यू में, तो इस तरीके से हमारी दोनों वैल्यू फाइंड हो जाएगी। हम इक्वेशन फर्स्ट को लेकर चलेंगे, यहाँ से हम x की वैल्यू को फाइंड करेंगे। x की वैल्यू यहाँ क्या हो जाएगी, यहाँ पर थ्री वाई प्लस में है, जब ये इक्वल से इधर जाएगी तो ये माइनस में हो जाएगी, यानी x की वैल्यू आ जाएगी सिक्स माइनस थ्री वाई। अब ये जो वैल्यू आई है हमारी x की, इसे हम पुट करेंगे सेकंड इक्वेशन में। हमारी सेकंड इक्वेशन है two x minus three y equal twelve. X की वैल्यू आप पुट कर दें सिक्स माइनस थ्री वाई और minus three y equal twelve, multiply होगी हो जाएगा ट्वेल्व माइनस के सिक्स वाई और minus three y equal twelve. यहाँ से हमारी वैल्यू आ जाएगी नाइन वाई और ट्वेल्व जब हम इधर लेकर जाएंगे ये हो जाएगा twelve minus twelve zero, y की वैल्यू हमारी आ जाएगी ज़ीरो। अब फ्रेंड्स y की वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं। अब y की वैल्यू आप पुट कर दें किसी भी इक्वेशन में, अगर हम इसे पुट करेंगे इक्वेशन फर्स्ट में, हमारी इक्वेशन फर्स्ट थी x plus three y equal six, यहाँ पर y की वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे, x plus three multiply zero equal six और x की वैल्यू यहाँ से ये ज़ीरो हो गया तो x की वैल्यू आ गई सिक्स, यानी जो हमारा सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन हमारे पॉइंट आए हैं वो निकल कर आए हैं सिक्स कोमा ज़ीरो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इन इक्वेशन की हेल्प से जो हमने ग्राफिक मेथड से किया वहाँ पर भी जो सॉल्यूशन पॉइंट थे वो भी थे सिक्स कोमा ज़ीरो ही। अब फ्रेंड्स चलिए चलते हैं थर्ड एंड लास्ट मेथड पर, जिसका नाम है एलिमिनेशन मेथड।
एलिमिनेशन मेथड में हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, हम इसमें किसी भी एक वेरिएबल को दूसरी इक्वेशन के वेरिएबल के कॉफिशिएंट के इक्वल बना लेंगे। अब उसको इक्वल कैसे बनाएंगे और फिर सॉल्व कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। जैसे इसमें इक्वेशन फर्स्ट है x plus three y equal six और दूसरी इक्वेशन है two x minus three y equal twelve. तो फ्रेंड्स यहाँ से हम या तो इक्वेशन फर्स्ट के वेरिएबल को किसी भी एक वेरिएबल को सेकंड के इक्वल कर ले या सेकंड को फर्स्ट के इक्वल कर ले। जैसे हम फर्स्ट इक्वेशन में अगर टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पर ये टू एक्स हो जाएगा और ये किसके इक्वल हो जाएगा, दूसरी इक्वेशन के वेरिएबल एक्स, एक्स के कॉफिशिएंट के। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। ये ले ली हमने इक्वेशन फर्स्ट, इसे ले लिया इक्वेशन सेकंड। इक्वेशन फर्स्ट में हम मल्टीप्लाई करेंगे टू की, तो ये हमारी इक्वेशन बन जाएगी two x plus six y equal twelve. अब हमारे पास जो इक्वेशन बनकर आई उसे हमने नाम दे दिया इक्वेशन थर्ड का। अब हम क्या काम करेंगे, हम इक्वेशन थर्ड और इक्वेशन सेकंड को लेकर चलेंगे और हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे इक्वेशन थर्ड में से इक्वेशन सेकंड को। ये हमारी इक्वेशन थर्ड थी और ये हमारी इक्वेशन सेकंड थी। हम थर्ड में से जब सेकंड को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करने पर ये साइन चेंज हो जाएंगे और ये इससे कट हो जाएगा। सिक्स और थ्री ये हो गया नाइन वाई और ये इक्वल ज़ीरो, क्योंकि ये भी कट हो गया। यहाँ से y की वैल्यू आ, आ चुकी है हमारी ज़ीरो के। अब हम इस y की वैल्यू को इक्वेशन फर्स्ट या सेकंड में किसी भी इक्वेशन में पुट कर देंगे। हम इसको पुट करेंगे इक्वेशन फर्स्ट में। हमारी इक्वेशन है x plus three y equal six. जब हम y की वैल्यू को ज़ीरो पुट करेंगे तो ये इक्वल हो गया सिक्स के, यानी जो हमारा सॉल्यूशन पॉइंट आया है वो आया है सिक्स कोमा ज़ीरो।